Hello friends, eShakuntalam के लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। I hope you all are doing great. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे H1B visas के बारे में, जिसको अस्थायी रूप से सस्पेंड कर दिया गया है US एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो US प्रेसिडेंट डोनाल्ड TRUMP ने एक प्रेसिडेंशियल प्रोक्लेमेशन जो है वो इशू किया, जिसमें ये अनाउंस किया गया कि जो certain categories of non immigrant visas हैं, जैसे कि H1B visa, H four, H two V, J N L visas, इस सबको सस्पेंड कर दिया जाए टिल दिसंबर थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी। और इनका जो डिसीज़न है वो इफेक्ट में आ गया है फ्रॉम जून ट्वेंटी फोर। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि जो डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ वीज़ाज हैं वो क्या है। तो ये जितने भी कैटेगरीज के वीज़ा हैं ये सब के सब नॉन इमिग्रेंट वीज़ा हैं। ये क्या होता है, इसका हिंदी शाब्दिक अर्थ होता है गैर अप्रवासी वीज़ा। तो ये वैसे लोगों को दिया जाता है, मतलब एक टेम्परेरी बेसिस पे आपको वीज़ा दिया जाता है for a specific period of time and for a specific purpose. जैसे कि मान के चलिए आपने टूरिस्ट वीज़ा लेके आप US गए तो वहाँ पे आप सिर्फ टूरिज्म करेंगे, फिर एक टाइम पीरियड होगा, उसके बाद आपको वापस अपने होम कंट्री में आना होगा। आप उसके अलावा वहाँ पे कोई और काम नहीं कर सकते, आप वहाँ पे परमानेंटली रह भी नहीं सकते, आपको वापस आना होगा, ठीक है। और एक और चीज़ जो देखी जाती है while giving this kind, kind of visas, वो है डुअल इंटेंट। ये क्या होता है कि जो भी ऑफिशियल्स हैं वीज़ा इशू करने से पहले ये चीज़ देखते हैं कि जो वीज़ा चाहता है कहीं उसकी मंशा ये तो नहीं है कि वो परमानेंटली US में रहना चाहता है। वो ये श्योर करते हैं कि वो वापस आना चाहता है अपने होम कंट्री। अगर उसको ज़रा भी शक हो जाएगा कि आपका कोई प्लान है US में ही बसने का, तो वो आपको नॉन इमिग्रेंट वीज़ास नहीं देंगे। तो सबसे पहला क्या कि ये टेम्परेरी बेसिस पे, सेकेंड क्या for a specific period of time, and third for a specific purpose, जैसे कि tourism, business, work, study. Fine. तो ये जितने के जितने वीज़ाज हैं सारे के सारे क्या हैं, नॉन इमिग्रेंट वीज़ाज हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं H1B visa के बारे में। यही सबसे ज़्यादा न्यूज़ में भी रहता है। क्यों? क्योंकि ये जो है वो ऐसे लोगों को दिया जाता है जो बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड होते हैं, यानी कि ये वीज़ा स्किल्ड वर्कर्स को इशू किया जाता है। और वैसे स्किल्ड वर्कर्स जो कि स्पेशलिस्ट होते हैं, जिनके पास एक थ्योरेटिकल एंड टेक्निकल एक्सपर्टीज़ होती है। और ये जो वीज़ा है, ये टेम्परेरी वर्क वीज़ा, ये अमेरिकन फर्म्स, स्पेशली जो SILICON VALLEY फर्म्स है, उसके ज़्यादा, उसके द्वारा सबसे ज़्यादा यूटिलाइज़ किया जाता है। उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। क्यों? क्योंकि एक तो US में लेबर शॉर्टेज की प्रॉब्लम है और इनको एक हाईली स्किल्ड लेबर मिल जाता है, वो भी कम कॉस्ट पे, तो ये हमेशा प्रॉफिट में रहते हैं। तो इनके लिए एक विन विन सिचुएशन है। US गवर्नमेंट हर साल 85,000 जो है वो H1B visa जारी करती है, जिसमें से 65,000 वीज़ाज जो हैं वो स्किल्ड वर्कर्स के लिए होता है। उसके बाद इसी में से जो ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड वीज़ाज हैं वो ऐसे लोगों के लिए होता है जिनके पास मास्टर डिग्री है या फिर कोई हायर एजुकेशन की डिग्री है किसी अमेरिकन यूनिवर्सिटी से, तो उन लोगों को दिया जाता है। और ऐसे तो यहाँ पे किसी भी कंट्री का कोटा फिक्स नहीं है, बट क्योंकि US का फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है विद सिंगापुर एंड चिली, तो इसी में से six thousand and eight hundred visa जो है ये इस दो कंट्री के लिए रिजर्व रहते हैं। ठीक है, ये हर साल अप्रैल में जो है वो इशू किया जाता है by US citizenship and immigration services. और एक और इंटरेस्टिंग बात कि ये जो वीज़ा है वो कोई इंडिविजुअल इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता, यानी आप नहीं कर सकते, आपको जो कंपनी हायर कर रही है, जो हायरिंग फर्म है, वो इसके लिए अप्लाई करेगी, वही इसका फाइलिंग फ़ी भी देगी। फाइन। अब हम बात करते हैं एच टू बी वीज़ा के बारे में। तो ये वीज़ा जो है वो सीजनल वर्कर्स के लिए दिया जाता है, जैसे कि कोई हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में है या फिर लैंडस्केपिंग इंडस्ट्री में है, तो उन लोगों के लिए एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए। अब बात करते हैं एल वन वीज़ा के बारे में। तो ये इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र वीज़ा होता है। ये क्या होता है, मान के चलिए एप्पल की एक कंपनी इंडिया में है, एप्पल की एक कंपनी US में है, तो यहाँ के जो एम्प्लॉय है उसका ट्रांसफ़र US के फॉर्म में हो गया, तो ये यहाँ से यहाँ जाएंगे तो उनको वीज़ा चाहिए ना, तो जो कंपनी के बीच में जो ट्रांसफ़र होता है हाईली स्किल्ड लेबर का, उसके लिए जो वीज़ा होता है वो आता है एल वन वीज़ा। ये जो होता है वो सेवन, सात साल के लिए इसको एक्सटेंड किया जाता है, मतलब सात साल तक इसका लिमिट है कि आप वहाँ पे रह सकते हो इस वीज़ा के अंतर्गत। अब हम आते हैं जे वन वीज़ा के बारे में। तो ये जो स्टूडेंट्स वहाँ पढ़ने जाते हैं उनको दिया जाता है। अब एक और जो वीज़ा आता है वो है H four visa and L two visa. तो ये जो स्किल्ड लेबर्स होते हैं, जो वर्कर्स जाते हैं, इनके पति या पत्नी और साथ में जो बच्चे जो इक्कीस साल से कम हैं वो भी हकदार होते हैं, उनको दिया जाता है ये एच फोर वीज़ा, ताकि वो अपनी फैमिली जो है उसको अपने साथ रख सके। पर वो वहाँ पे जाके काम नहीं कर सकते। जिन लोगों के पास एच फोर वीज़ा है वो वहाँ पे जाके काम नहीं कर सकते। फॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी टेक कंपनी में हैं तो आप अपनी बीवी या बच्चों को वापस US बुलाना चाहते हैं, तो उनको कौन सा वीज़ा मिलेगा, एच फोर, और आपको कौन सा वीज़ा मिलेगा, H1B. आप काम कर सकते हो, बट आपकी बीवी अगर काम करना चाहे तो वो नहीं कर सकते। फाइन। उसी तरह है जो एम्प्लॉय ट्रांसफ़र होते हैं एक कंपनी से दूसरी कंपनी, मैंने कहा ना एल वन वीज़ास, तो वो भी जो है वो अपने इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स को बुला सकते हैं बाय एल टू वीज़ा। तो अगर कोई किसी कंपनी में कोई ऑफिसर है, उसका ट्रांसफ़र हो गया, वो अपनी बीवी या बच्चों को वहाँ लाना चाहता है, तो वो कौन सा वीज़ा उसके बीवी बच्चों को मिलेगा, एल टू वीज़ा, और उसको कौन सा मिलेगा, एल वन वीज़ा। और सिमिलरली यहाँ पे भी कि ये काम नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स हमने सारे के सारे वीज़ास देख लिए। अब कुछ भी मुश्किल नहीं है और थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है क्योंकि one B two B something like that, एक बार ही आप अगर इसको अच्छे से देख लेंगे इट्स वेरी ईजी। अब हम एक नज़र दे देते हैं non immigrant status and immigrant status, क्योंकि लोगों में थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है, जस्ट फॉर दैट पर्पस मैंने इसको यहाँ पे डाला है। तो ये तो मैं आपको क्लियर कर चुकी हूँ कि जो नॉन इमिग्रेंट होता है, गैर अप्रवासी, ये टेम्परेरी बेसिस पे होता है, मतलब जो एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए फॉर ए स्पेसिफिक पर्पस वहाँ जाते हैं उनको कहते हैं।
ठीक है। और एक बारी अगर आप वहाँ चले जाते हैं तो आप सिर्फ वही काम कर सकते हैं जिसके लिए आप वहाँ पे गए हैं, और आपके पास कोई डुअल इंटेंट नहीं होना चाहिए वहाँ पे बसने का, आपको अपने होम कंट्री पे वापस आना ही होगा। जबकि जो इमिग्रेंट स्टेटस होता है यानी कि अप्रवासी, वो उन लोगों के लिए होता है जो परमानेंटली US में बस जाते हैं, या फिर इन्हीं के लिए दूसरा नाम है जैसे कि permanent resident, green card holder, resident aliens. ये जो प्रोसेस होता है ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। फिर आपकी इमिग्रेशन डिपार्टमेंट US, आपको बहुत इंटरव्यूज़ होते हैं, बहुत ही लंबा लेंदी प्रोसेस है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि ये सस्पेंशन जो हुआ है, इसको जो स्थगित जो किया गया है ये सारे वीज़ास को, ये क्यों किया गया है, इसके पीछे रीज़न क्या हो सकता है। तो जब से डोनाल्ड TRUMP सत्ता में आए हैं, उनकी एक क्लियर कट पॉलिसी रही है, अमेरिका फर्स्ट। तो वो इसी के तहत ये स्टेप उन्होंने लिया है, buy American and hire American उनका ये एक स्लोगन है जिसके तहत उन्होंने ये स्टेप लिया है। पर जितने भी वहाँ के पॉलिसी एक्सपर्ट्स हैं और लॉयर्स हैं, उनका कहना है कि इकॉनमी से ज़्यादा ये पॉलिटिकल जो उन्होंने प्रॉमिस किया था अमेरिकन सिटीज़न को कि जो भी जॉब्स हैं या फिर जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं वो जॉब वो वापस लाएंगे अमेरिका में, तो वो अपना जो इलेक्टोरल प्रॉमिस है उसको वो फुलफिल कर रहे हैं। और आपको मालूम होगा US में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो ये एक पॉलिटिकल गेमिक ज़्यादा है बजाय इकॉनमी स्टेप के। दूसरा है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से US की इकॉनमी भी जो है वो स्लम्प कर रही है, जैसे कि दुनिया दुनिया भर की इकॉनमी जो है वो अभी स्लो डाउन में है। तो जो वहाँ के जो जॉब्स हैं, जो डोमेस्टिक जॉब्स हैं, उसको बचाने के लिए इस तरह का ये स्टेप लिया गया है। अब इसका जो प्रभाव है, जो इम्पैक्ट है, वो किन किन चीज़ों पे पड़ेगा और क्या क्या होगा। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि इसका प्रभाव इंडिया पे क्या पड़ेगा। आपके दिमाग में सबसे पहला आएगा आईटी कंपनी, करेक्ट, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बेनिफिशियरी है वो आईटी कंपनीज ही है। और अगर जो इंडियंस है उसमें आईटी कंपनी में भी सबसे ज़्यादा इंडियंस, जो सिक्सटी सेवन परसेंट जो मान के चलिए hundred percent H one B visas हैं, इसमें सिक्सटी सेवन परसेंट तो सिर्फ इंडियन ही लेके जाते हैं आईटी कंपनीज वाले, तो उनको तो इम्पैक्ट होगा ही होगा। उसके बाद जो हमारा सेकेंड इम्पैक्ट होता है वो ये है कि जो ब्रेन ड्रेन है, मानिए कि जो न्यूली ग्रेजुएटेड स्कूल वर्कर्स हैं जो चाहते हैं कि उनको US का वीज़ा मिले, उनका तो सस्पेंड हो गया। तो अब ये हो सकता है कि वो जो हैं वो इंडिया में ही जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को तलाशें, इंडिया के लिए ही काम करे, तो ये जो ब्रेन ड्रेन की जो समस्या है उसको ये एड्रेस कर सकता है। और साथ ही साथ हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा एक सेल्फ रिलायंट यानी कि आत्मनिर्भर भारत का स्लोगन दिया गया, उसके बाद make in India, five trillion dollar economy, इन सब सारी चीज़ों को लेके अगर हम देखें तो जो स्किल्ड वर्क फोर्स है उसको अपने देश में ही रखना ज़्यादा बेनिफिशियल है बजाय उसको US जाने के। तो एक तरह से अगर देखें तो इस चीज़ को इंडिया चाहे तो यूटिलाइज़ भी कर सकता है। एक तो आपकी ब्रेन ड्रेन की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी, आपके जो गोल्स हैं चाहे वो आत्मनिर्भर भारत हो, मेक इन इंडिया हो, फाइव ट्रिलियन इकॉनमी हो, वो भी आप फुलफिल कर सकते हैं, क्योंकि उसके लिए सबसे ज़्यादा जो रिक्वायरमेंट है वो है स्किल की।
तो वही प्रॉब्लम होती है कि किसी भी क्राइसिस को आप अपॉर्चुनिटी में बदल सकते हैं, पर जो स्टेप्स होते हैं वो आपको प्रोएक्टिवली लेने होंगे। तो ये देखना होता है इंडिया इस चीज़ को कैसे कोप अप करता है। तो ये कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं जो मैंने आपको बताया। निगेटिव तो वही है जो आईटी कंपनीज़ को होंगे। अब हम US की बात करते हैं। तो देखिए, कहने को तो देखने में लगता है कि ये इससे डोमेस्टिक वर्कर्स जो है उसको फ़ायदा होगा, US की इकॉनमी जो है वो उसको फ़ायदा होगा, लेकिन ऐसा है नहीं। इससे सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो US को ही होगा, क्योंकि वहाँ पे जो जितने भी हाईली स्किल्ड जो लेबर्स होते थे, चाहे वो हॉस्पिटल्स में हो, कम्युनिटीज़ में हो, यूनिवर्सिटीज़ में हो, वो सबको नहीं मिलेगा। तो इससे यू अमेरिका की जो इकॉनमी है उसको ही नुकसान होने वाला है। अमेरिकन इकॉनमी की जो रिकवरी है वो स्लो हो जाएगी, क्योंकि आपने जो न्यू स्किल लेबर फोर्स है उसको आप आने ही नहीं दे रहे हैं। साथ ही साथ अमेरिका का जो एक रेप्यूटेशन था कि वो जो टैलेंट की जो कद्र करते हैं या फिर वो अट्रैक्ट करते हैं best and brightest minds of the world, ये जो रेप्यूटेशन है उसको एक परमानेंट डैमेज होगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो जो लीगल इमिग्रेशन था ये अमेरिकन इकॉनमी के लिए बहुत ही ज़्यादा बूस्ट का काम करता था, एक पॉजिटिव थिंग थी, क्योंकि उनकी कंपनीज़ को फ़ायदा होता था ना, इतना हाई स्किल लेबर और वो भी आपको कम दाम पे मिल रहा है, तो अमेरिकन कंपनीज़ को ही फ़ायदा हो रहा था, तो वो अब उन्हें नहीं होगा। और साथ ही साथ इनका जो कनाडा है, US कनाडा, तो हो सकती है कंपनी जो है वो आउटसोर्स कर दे, तो कनाडा जो है इस अपॉर्चुनिटी का जो है वो फ़ायदा उठा सकता है। जैसे कि कंपनी जो होती है वो आउटसोर्स कर देती है जहाँ पे उनको टैक्स कम देना होता है, जैसे कि लग्जमबर्ग। सिमिलरली इसको ये अपने हिसाब से मोड़ लेंगे। अब अगर यहाँ पे वीज़ाज नहीं दिए जा रहे हैं तो ये सारी की सारी कंपनी आउटसोर्स कर देगी कनाडा को, तो इससे बेनिफिट किसको होगा, कनाडा को। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि क्या इस मूव का इंडिया US के रिलेशनशिप पे, इंडिया US के बायलैटरल टाइज पे कोई इम्पैक्ट पड़ेगा? तो देखिए, ये जो इशू है ये US का जो इलेक्शन रिलेटेड इशू ज़्यादा लगता है बजाय इंडिया US के म्यूचुअल प्रॉब्लम से, क्योंकि आपको मालूम है US में इलेक्शंस होने हैं तो वो अपने इलेक्टोरल प्रॉमिस को फुलफिल कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि US और इंडिया के बीच में कोई तनाव है जिस वजह से ये स्टेप लिया गया है। ये US का डोमेस्टिक प्रॉब्लम है या फिर ये US का जो डोमेस्टिक गैलरी है उसको प्ले करने वाला स्टेप है, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट ये कि इंडिया US जो है वो ग्लोबल स्ट्रैटेजिक पार्टनर्स है, वो चाहे वो डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हो या फिर उनके जो इंटरेस्ट हैं, चाहे वो बायलैटरल लेवल पे हो, रीजनल लेवल पे हो या फिर ग्लोबल इश्यूज़ पे हो, वो एक जैसे हैं। और अगर रिसेंटली देखें तो US का चाइना से नहीं बन रहा, चाइना का इंडिया से नहीं बन रहा, तो we have a common adversary. तो ऐसे सिचुएशन में तो दोनों जो है वो सिंक में होने चाहिए। तो ये कहना कि इसका बायलैटरल रिलेशनशिप पे बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा, आई डोंट थिंक सो, क्योंकि ये US का जो है वो इलेक्शन रिलेटेड इशू है रादर देन दोनों कंट्रीज़ के बीच का म्यूचुअल प्रॉब्लम। ठीक है, दूसरा चीज़ ये है कि ये इमिग्रेशन से ज़्यादा ट्रेड इशू है। अमेरिका जो है अपनी इकॉनमी को रिवाइव करना चाह रहा है, ठीक है, थर्ड थिंग है कि जो नैसकॉम है उन्होंने कहा है, और बहुत सारी जो वहाँ की फर्म्स है जैसे कि सुंदर पिचाई हैं या फिर US कॉमर्स हैं, इन सब ने इस स्टेप को क्रिटिसाइज़ किया है। और उन सबका कहना है कि जो इंडियन टेक वर्कर्स हैं उनको इस इस पूरे के पूरे सस्पेंशन से जो है वो एग्जेम्पशन दिया जाए, क्योंकि वो एक एसेंशियल वर्कर की कैटेगरी में आते हैं। तो let's see ये काम करता है कि नहीं करता, बट US के अंदर से ही आवाज़ें आ रही हैं कि आप ये जो डिसीजन है ये वापस लें, क्योंकि इससे ज़्यादा नुकसान US को ही होने वाला है। तो it is for future to tell us कि इम्पैक्ट जो है वो क्या होगा। बट एक पॉइंट जो इम्पॉर्टेंट है वो ये कि ये US का इलेक्शन रिलेटेड इशू है rather than mutual problem between India and US, ठीक है। So this was end of this video friends, I hope you find this video informative. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब हमारे चैनल को कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। अगर आपकी एग्जाम प्रिपरेशन से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप हमें मेल कर सकते हैं at eShakuntalam dot E D U at the rate of Gmail dot com. Thank you friends, happy learning.